फ्रेंड्स, आपका हमारा YouTube channel NMDC online classes में स्वागत है। इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं बात करने वाला हूं 27 तारीख को जो आपका पेपर हुआ है ट्रेड वालों का, उसमें जीके जो है क्या पूछा गया है और हमारा जो कोर्स है उससे कितना मार्क आया है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं, जीके का लेवल जो है पिछली बार डिस्ट्रिक्ट लेवल का अधिकतर था मैक्सिमम, लेकिन इस बार जो है जीके का लेवल बहुत ही आपका क्षेत्रीय कह दिया जाए कि क्षेत्रीय चीज़ जो होता है, संस्कृति जो होता है, कल्चर जो होता है, पहनावा जो होता है, भाषा जो होता है, जो हम डेली लाइफ में यूज करते हैं, मतलब गोंडी जो वहाँ पे जनजाति है वो लोग जो यूज करता है, क्या कान में पहनता है, क्या उड़द की दाल को क्या बोलता है, और जो कुछ क्वेश्चन भी थे और डीप थे, जैसे 2005 में कौन यहाँ पे जिला पंचायत का पूछा था, ऐसे कई क्वेश्चन पूछे गए थे। रिलायंस के पेट्रोल पंप कितने और एस आर का कलर क्या है, तो ये सब जो है फ्रेंड्स आपके बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, बहुत ही मतलब मैं कहूँगा कि एक हार्ड पेपर बनाया गया था, जो वहाँ पे लोकल भी लड़के हैं, एक दो दोस्तों से बात किया तो भी बता रहे हैं कि वो जन्म से यही हैं, लेकिन इस बारे में ध्यान नहीं गया था कि इतना भी बेसिक पूछा जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर ये परीक्षा सही से हो रहा है तो मैं बता दूं ईमानदारी से कि मेरिट कहाँ तक जा सकता है। मुझे लगता है पैंसठ से सत्तर के बीच में इसका मेरिट बन जाएगा, जो बहुत ही अच्छा होगा पढ़ने में, टैलेंटेड होगा, उसको पैंसठ से सत्तर बहुत मुश्किल से आएगा, ठीक है। और हमारा कोर्स से कितना है, तो मैं इसमें जो है एक ईमानदारी से अपना निष्पक्ष रखते हुए रिव्यू दूंगा। मैं, कई लड़कों ने जो बताया है पाँच से छः क्वेश्चन जो है आ, मेरा पढ़ाया हुआ आया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि अब आपका जो फील्ड अटेंडेंट का एग्जाम है उसको आपको सिलेक्शन लेना है, तो किताबी ज्ञान छोड़ के आपको एक काम करना होगा, ठीक है। अगर आप NMDC में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो मेरा सजेशन रहेगा आप दंतेवाड़ा एग्जाम तक के लिए अभी से निकल जाएं और कहीं पे जाके दंतेवाड़ा में एक रूम शिफ्ट कर लें या कहीं भी, तभी हो पाएगा, ठीक है। मैं बता दूं, चाहे आप यूट्यूब पर किसी का भी कोचिंग पढ़ लो, मेरा मैं क्लियर देखिए, मैं खुद एक स्टूडेंट भी हूं और एक टीचर भी, तो मैं एक क्लियर रिव्यू दूंगा। जब आप अपनी हार को स्वीकार नहीं करते हैं तो आप बार-बार हारते हैं, यानी आप अपनी गलतियों को नहीं देखते हैं तो आप बार बार हारेंगे। जब आप अपनी कमियों को देख गए तब आप जीतना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो वही मैं बोलूँगा, आप हमारा भी देखिए, मैं कोर्स ज़रूर बेच रहा हूँ, लेकिन मैं क्लियर बोलूँगा कि हमारा कोर्स से बहुत ज़्यादा आप अगर फ़ायदा का उम्मीद कर रहे हैं तो फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि बहुत ही बेसिक पूछा गया है, ठीक है। अधिक से अधिक मान लीजिए पचास क्वेश्चन में अगर पाँच छः क्वेश्चन मिल गया तो उसके लिए फ़ायदा करेगा। मान लीजिए जिसने अपने मन से अगर साठ पैंसठ क्वेश्चन किया, मान लीजिए ए पाँच छः क्वेश्चन और मिल गए तो उसका सिलेक्शन का चांस ज़्यादा रहेगा। लेकिन अगर आप सोचेंगे पूरा इसी कोर्स के दम पे हो जाए तो मुश्किल है फ्रेंड्स। मैं जो भी रहेगा ईमानदारी से निष्पक्ष अपना बात रखूँगा। तो इस वजह से अगर आप NMDC का वैकेंसी में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो अभी से घर वो मतलब घर वार सब छोड़ छाड़ के दंतेवाड़ा पहुंच जाइए। कई ग्रुप, कई लोग ग्रुप मिला के उसको पूरा एरिए को बाइक से घूमिए, वहाँ पे देखिए क्या क्या है लोकल में, हर एक चीज़ को देखिए। मंदिर जा रहे हैं दंतेवाड़ा, अगर दंतेश्वरी मंदिर गए तो पूरा उसका इतिहास खंगाल डालिए कि कब बना था, किसने बनवाया था, कहाँ से इसका रथ निकलता है, क्या होता है, हर एक चीज़ आपको खंगालना होगा। जो मंदिर है वो किस दिशा में है, जैसे एक पूछा था आपका ढोलकल गणेश जो है दंतेवाड़ा से किस दिशा में है, तो आप वहाँ जितना भी पर्यटक स्थल है एक एक पर्यटक स्थल को देख डालिए, जिले से दूरी कितनी है, कब उसका मतलब प्रसिद्धि का कारण क्या है, हर एक चीज़। और वो आप काम जब तक फिजिकल रूप से वहाँ पे प्रेजेंट नहीं हो रहेंगे नहीं हो पाएगा। एक क्योंकि देखिए जहाँ तक मेरा आ, मैं बता दूं, जो लोग वहाँ पे क्लास भी करते थे, ठीक है, जो उनका स्पेशल क्लास चलता था, आप पूछ लेना वो लोग भी नहीं कर पाया है। जो मतलब वहाँ का लोकल लोग है या जो बहुत सालों से रह रहा है, वो लोग भी ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाया है। अगर मैं आपसे ही पूछ दूं, आप चाहे जिस भी ज़िले के हों इंडिया में, आपके यहाँ रिलायंस का पेट्रोल पंप कितना है, तो आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे कि कैसे बताएं इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं यही कहूँगा, अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आपको जो है वहाँ पे जाके फिजिकली रूप से अपना तैयारी करना पड़ेगा, पूरे एरिया को घूमना पड़ेगा। और कुछ गोंडी चैनल जो हैं उनको फॉलो करना पड़ेगा। जैसे रिश्ते में क्या होता है, खाने वाली चीज़ें हो गई, नाच गाना जो हो गया, उनका जो कल्चर हो गया। एक क्वेश्चन आया था जो लोग बजाता है उसको क्या बोलते हैं, एक बार मुझे याद है पूरा, जैसे दो चार लड़का लोग जा रहा था, आदिवासी लड़का लोग, वहाँ पे हम लोग ऊपर में फोर्टीन माइनिंग में था, तो मैं उनको रोक के पूछा था कि वो चीज़ क्या है, लेकिन अभी मेरे दिमाग में नहीं है क्योंकि ये लगभग ढाई तीन साल पहले की बात है जब मैं उनसे पूछा था। और उसका आवाज़ बता दूं फ्रेंड, दो दो ढाई ढाई किलोमीटर बहुत दूर तक जो है सुनाई देता है कि हाँ ये वही चीज़ बजाया जा रहा है। तो यही मेरा कहना रहेगा फ्रेंड्स, आप तैयारी तो करें, लेकिन अगर हो सके पॉसिबल रहे, आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, आपका मैथ और रीजनिंग ठीक है, जीके भी ठीक है, लेकिन तब भी आपको वहाँ जाने से बहुत ही फ़ायदा होगा। आप वहाँ पे एक महीना पूरा ये सोच लीजिए कि मैं एक पिकनिक की तरह करने आया हूँ यहाँ, हर एक चीज़ के बारे में जाइए, जितने भी वहाँ हैं गोंडी के बारे में पूरा अपना जब आप नॉलेज वहाँ झोंक देंगे, मतलब पूरा रिसर्च करेंगे, तब आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा। Thank you.